Hello everyone, all of you are watching my channel FO Dillema. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ई migration और Emigration के बीच का डिफरेंस क्या होता है। क्योंकि हम इन दोनों वर्ड्स को स्लाइटली सेम तरीके से प्रोनाउंस करते हैं, that is why हमें लगता है कि इन दोनों के बीच का कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, बट ऐसा नहीं है। उन सारे पॉइंट्स को सिंपल तरीके से समझेंगे इस वीडियो में, तो बिना देर किए let's start the video. तो इन दोनों टर्म्स के डिफरेंस को समझने से पहले ये कहाँ से एमर्ज होते हैं, इन दोनों के थोड़ी बहुत सिमिलैरिटीज़ देख लेते हैं जो निकलती है migration से। Migration क्या होता है? एक प्रोसेस है जिसमें लोग जो है वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, और इस मूवमेंट में बेसिकली लोगों का जो मोटिव होता है वो होता है सेटलमेंट। अब वो सेटलमेंट परमानेंट भी हो सकता है, टेम्परेरी भी हो सकता है। अब जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जा ही रहे हैं तो सवाल ये उठता है कि ये लोग ऐसे इस तरीके से सेटल होते क्यों हैं, मूव करते ही क्यों हैं। इसके बहुत सारे रीजंस हैं। कुछ पॉलिटिकल रीजंस हैं, जैसे किसी कंट्री में कुछ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी चल रही है, civilisation I mean civil unrest चल रहा है, कुछ इकोनॉमिकल रीजंस है जॉब के लिए, अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, कुछ सोशल रीजंस होते हैं, कुछ लोगों को स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के लिए अपना आगे अच्छा करना होता है इसलिए वो लोग मूव करते हैं, कुछ लोग सफ़र कर रहे होते हैं अपनी सोसाइटी में इसलिए वो लोग मूव करते हैं, कोई वॉर सिचुएशन आ गई यानी कि मिलिट्री रीजंस, कुछ एनवायरमेंटल रीजंस जैसे कोई डिज़ास्टर आ गया, अर्थक्वेक आ गया, सुनामी आ गई। तो ये सारे मल्टीपल रीजंस हैं जिसकी वजह से लोग जो हैं वो migration करते हैं। अब थोड़ा बहुत हमने migration के बारे में जान लिया। अब इस migration के दो कंपोनेंट्स देखने को मिलते हैं, एक है ई migration और एक है Emigration. अब इन दोनों टर्म्स को पॉइंट वाइज सिंपल तरीके से समझते हैं। ई migration में ये जो आप ई टर्म देख रहे हो ना, इस ई का मतलब है एग्जिट, एग्जिट यानी मूविंग आउट। तो ई migration का मतलब है कि अगर कोई पर्सन एक जगह से दूसरी जगह जाए, अपनी जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाए, एग्जिट कर जाए, मूव आउट कर जाए, then हम उसे ई migration कहते हैं। Immigration ई migration का उल्टा है। यहाँ पर Emigration में जो आई टर्म दिख रहा है इसका मतलब होता है इन, इन यानी मूविंग इन। तो मूविंग इन मतलब कोई भी पर्सन जब एक जगह से दूसरी जगह जाए यानी कि कहीं पर एंटर करे तो वो Emigration करता है। सेकेंड चीज़ यहाँ पर यह है कि ई migration का मतलब होता है लीविंग अ लोकेशन, एक जगह को छोड़कर आप जा रहे हो। Emigration का मतलब होता है एंटरिंग अ लोकेशन, उस जगह को आप छोड़कर नहीं जा रहे, उस जगह में बाहर से कहीं एंटर कर रहे हो, घुस रहे हो आप। तीसरी चीज़ जो है, जो भी पर्सन Emigration करता है उसे हम एमिग्रेंट या ई माइग्रेंट बोलते हैं, लेकिन जो पर्सन Emigration करता है उसको हम इमाइग्रेंट बोलते हैं। इस चीज़ को अगर हम स्पेसिफिकली एग्जाम्पल से समझें तो आपने रोहिंग्यास के बारे में ज़रूर सुना होगा जो म्यांमार के रेफ्यूजीज़ हैं। तो म्यांमार के लिए क्योंकि वो लोग म्यांमार छोड़कर आए हैं तो म्यांमार के लिए वो लोग ई माइग्रेंट्स हैं, लेकिन क्योंकि वो रोहिंग्याज इंडिया में एंटर हुए हैं इसलिए इंडिया के लिए वो लोग इमाइग्रेंट्स हैं।
I hope it's getting clear. Let's take another example. India से बहुत सारे लोग जो है वो यूएस में सेटल होते हैं, ये आपने बहुत सुना होगा। तो इंडिया से क्योंकि वो लोग यहाँ से जा रहे हैं तो इंडिया के लिए वो लोग क्या हुए, वो हुए ई माइग्रेंट्स। लेकिन क्योंकि वो लोग यूएस में एंटर कर रहे हैं इसलिए यूएस के लिए वही लोग क्या हुए, इमाइग्रेंट्स। अब जो आगे के तीन पॉइंट्स हैं उनको समझने के लिए एक डायग्राम से समझते हैं। मान लो ये है कंट्री ए और ये है कंट्री बी। अब कंट्री ए से दस लोग जो है वो इधर मूव कर गए, यानी कि कंट्री ए में से क्या हो गया, ई माइग्रेशन, राइट। और वही दस लोग कंट्री बी में चले गए, तो कंट्री बी में क्या हो गया, Emigration. तो इसके इम्पैक्ट्स क्या क्या हो सकते हैं उस टर्म में हम ई माइग्रेशन और Emigration को समझते हैं। अब मान लो ई माइग्रेशन में से दस लोग जो गए थे उसकी वजह से क्या हुआ, पॉपुलेशन वहाँ की दस लोगों से कम हो गई है ना, तो पॉपुलेशन डिक्रीज होती है ई माइग्रेशन की वजह से। लेकिन इसी का उल्टा होता है Emigration में, क्योंकि Emigration में क्या होता है, किसी और कंट्री के लोग उस कंट्री में घुस रहे हैं जिसकी वजह से वहाँ की पॉपुलेशन बढ़ जाती है। अब इसी एग्जाम्पल को ध्यान में रखकर अगर हम समझें तो कंट्री ए की क्योंकि पॉपुलेशन कम हुई है तो वहाँ की इनकम, बेनिफिट्स, अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ के लोगों के लिए ज़्यादा हो जाएंगी। वहीं दूसरी ओर क्योंकि पॉपुलेशन यहाँ की बढ़ गई है इस कंट्री बी में, तो वहाँ की इनकम, बेनिफिट्स और अपॉर्चुनिटीज़ तीनों चीज़ें जो है वो कम हो जाएंगी क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ गई है। इसके अलावा कंट्री ए में आपको क्या देखने को मिलेगा, अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो कम हो जाएगी क्योंकि जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको अटेन करने के लिए लोग जो है वो कम हो गए हैं, इधर से उधर चले गए हैं। वहीं दूसरी ओर इमाइग्रेंट कंट्री यानी कि कंट्री बी में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा हो गई है और इस बढ़ती पॉपुलेशन की वजह से कंपटीशन ज़्यादा हो गया है, इसी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई है। तो I hope ये पॉइंट वाइज सिंपल एक्सप्लेनेशन आपकी इस कन्फ्यूजन को क्लियर कर पाई होगी कि ई माइग्रेशन और Emigration के बीच का डिफरेंस क्या है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगी है देन प्लीज़ लाइक इट और सब्सक्राइब टू माय चैनल अगर इसी तरीके का कंटेंट आप देखना चाहते हैं।